Good morning, dear students. Today, uh, in the chemical bonding, we are going to talk about valence shell electron pair repulsion theory. In the short term, it is called as VSEPR theory. तो VSEPR theory जो थी ये फर्स्ट थ्योरी थी जो कि जिसने सजेस्ट किया था कि मॉलिक्यूल की जो शेप है वो कैसी हो सकती है। तो आप इमेजिन किए कीजिए कि 1940 में सिगविक और पॉवल ने ये दी थी और इसको फर्दर डेवलप किया था नायहोम ने 1957 में। ये जो थ्योरी है ना इस बेस के ऊपर टिकी हुई है कि जो एक सेंट्रल एटम होता है, जैसे आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड है तो कार्बन उसमें सेंट्रल एटम है, जैसे आपके पास वाटर है तो उसमें सेंट्रल एटम ऑक्सीजन है। तो ये जो थ्योरी है इसमें कहा गया कि जो सेंट्रल एटम के आसपास दो तरह के इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, bond pair and lone lone pair, जिनको bonding as well as non bonding कह देते हैं। अब बॉन्डिंग बॉन्डिंग वाले भी एक दूसरे को रिपेल कर सकते हैं, नॉन बॉन्डिंग वाले भी यानी लोन पेयर लोन पेयर भी एक दूसरे को रिपेल कर सकते हैं। तो एज ए रिजल्ट ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं बॉन्डिंग और नॉन बॉन्डिंग एक दूसरे से इतनी दूर जाने की कोशिश करते हैं, ट्राई करते हैं जहाँ पे रिपल्सिव फोर्सेस मिनिमम हो, और जहाँ पे रिपल्सिव फोर्सेस मिनिमम होती हैं बच्चा, वहाँ पे स्टेबिलिटी जो है वो मैक्सिमम होती है। ठीक है, आ, मैं आपको ऐसे समझाता हूँ। आप देखिए ना, एक घर में आ, आ, तीन चार बच्चे हैं, ठीक है, उनमें से एक स्टूडेंट जो है वो पढ़ने वाला है, ठीक है, एक बच्चा जो है वो बहुत ही पढ़ने वाला है, तो वो तो बाकियों को तंग नहीं करेगा, वो खुद में ही बिजी रहेगा। और जो बाकी बच्चे हैं वो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स की तरह हैं, वो खुद भी नहीं पढ़ते और पढ़ने वाले को भी नहीं पढ़ने देते। तो इस तरह से उनके बीच में रिपल्शंस होती हैं, रिपल्शंस होती हैं। तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर बॉन्डिंग हो या नॉन बॉन्डिंग हो, होता तो नेगेटिव चार्ज ही है ना, तो नेगेटिव और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो वो सेंट्रल एटम के आसपास स्पेस में अपने आप को इस तरह से ओरिएंट कर लेते हैं, इस तरह से अपनी पोजीशन को ऑक्यूपाई कर लेते हैं कि उनके बीच में रिपल्शंस ख़त्म हो जाए। जैसे कि वो तीन चार बच्चे थे घर में, तो उनके मम्मी पापा सेंट्रल एटम की तरह एक्ट कर रहे हैं, वो बच्चों को एक को ग्राउंड फ्लोर पे एक कमरे में, एक को ग्राउंड फ्लोर में दूसरे कमरे में, और बाकी एक दो बच्चों को फर्स्ट फ्लोर पे और सेकंड फ्लोर पे छोड़ देते हैं, उनके अलग अलग रूम बना देते हैं ताकि इनके बीच में रिपल्शन ही ना हो। लेकिन अगर वो इकट्ठे रहते हैं तो रिपल्शंस होती हैं। तो ऐसे ही इलेक्ट्रॉन्स के बीच में बहुत रिपल्शंस होती हैं, लेकिन रिपल्शंस एक स्टेज पे आके ख़त्म हो जाती हैं क्योंकि उनके बीच में डिस्टेंस काफ़ी इंक्रीज़ कर जाता है। जैसे ग्राउंड फ्लोर पे है एक बच्चा और एक थर्ड फ्लोर पे है, तो नेचुरली उनके बीच में रिपल्शंस, लड़ाई झगड़े जो है वो होने बंद हो जाएंगे। तो वो क्या होगा कि उनकी जो स्टेबिलिटी है उन बच्चों की घर में, और घर भी स्टेबल होगा, लड़ाई भी नहीं होगी। इसी तरह से सेंट्रल एटम के सराउंडिंग में, यानी कि उसके ऊपर जो बॉन्डिंग और नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक दूसरे को पहले तो रिपेल करते हैं और as far apart as possible in the space, और स्पेस में एक दूसरे को यानी बॉन्डिंग और नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को इतनी दूर तक धकेल देते हैं ताकि उनके बीच में रिपल्शन ख़त्म हो जाए। और जब रिपल्सिव फोर्सेस मिनिमम होती हैं और या ख़त्म हो जाती हैं तो एनर्जी मॉलिक्यूल की मिनिमम हो जाती है और मिनिमम एनर्जी जो है मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी को लेकर के आती है और मॉलिक्यूल जो है वो क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है। ठीक है, तो ये मैंने इंट्रोडक्शन दी है आपको VSEPR Theory की। इसके पॉस्टुलेट्स हैं VSEPR Theory के। मॉलिक्यूल की शेप इस चीज़ पे डिपेंड करेगी कि कितने जो हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेंट्रल एटम के आसपास हैं। जैसे सपोज कीजिए कार्बन डाइऑक्साइड है तो उसमें कार्बन सेंट्रल एटम है, ठीक है, तो कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सिक्स, सिक्स होता है। तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, टू कॉमा फोर, यानी आउटरमोस्ट शेल में फोर इलेक्ट्रॉन है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की या कार्बन के जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उनकी जो शेप है वो इस चीज़ पे डिपेंड करेगी कि कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे जिन्होंने बॉन्ड बनाने थे या नहीं बनाने थे। तो इसलिए फर्स्ट पॉस्टुलेट में कहा गया shape of molecule depend upon valence electron around the central atom. I am sure कि this is clear to you. First postulate is clear to you. Now please come to the second postulate. Second postulate में कहा गया कि जो मॉलिक्यूल की शेप है लीनियर होगी अगर उसमें सिर्फ दो ही एटम होंगे। आप जस्ट इमेजिन कीजिए ना, हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl, उसमें कितने एटम हैं? दो, एक हाइड्रोजन एक क्लोरीन। तो मॉलिक्यूल की शेप क्या होगी? लीनियर। लीनियर मतलब सीधी।
तो ये बहुत ही सिंपलेस्ट सा पॉस्टुलेट है। जैसे एच एफ है तो उसमें दो एटम है, हाइड्रोजन और फ्लोरीन, तो उसकी शेप क्या होगी? लीनियर। अच्छा, और एग्जांपल H two, H two में कितने हाइड्रोजन एटम है? दो, तो उसकी शेप जो है वो कौन सी होगी? लीनियर होगी। तो सेकंड पॉस्टुलेट में कहा गया कि जो मॉलिक्यूल की शेप है अगर उसमें दो ही एटम है तो मॉलिक्यूल की शेप जो है वो लीनियर होगी। अच्छा, ओके, अगर आपको सेकंड पॉस्टुलेट क्लियर है तो थर्ड पॉस्टुलेट में कहा गया कि अगर मॉलिक्यूल में तीन एटम है तो एक एटम को सेंट्रल एटम बोला जाता है। One of the atom is called as central atom. ये पिक्चर आपको आगे जाते जाते क्लियर होती जाएगी कि सेंट्रल एटम किसको कहना है, ठीक है। अच्छा, जैसे ये चौथे पॉस्टुलेट में मीथेन का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, मैंने डेलिबरेटली टेंथ स्टैंडर्ड वाला स्ट्रक्चर बनाया, डिफिकल्ट स्ट्रक्चर नहीं बनाया। तो आपको पता है ना मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर। तो कार्बन के साथ चार हाइड्रोजन एटम है, तो इसमें जो कार्बन है वो कौन सा एटम होगा? सेंट्रल एटम होगा। कौन सा एटम होगा? सेंट्रल एटम होगा। तो यहाँ पे मैं स्टार लगा के लिख देता हूं कि ये सेंट्रल एटम है, ठीक है, ये सेंट्रल एटम है। तो आपको सेंट्रल एटम के बारे में थोड़ा-थोड़ा आइडिया होना शुरू हो गया। जैसे जैसे Chemical Bonding आगे बढ़ती जाएगी आपको सेंट्रल एटम के बारे में और भी ज़्यादा पता चलता जाएगा। अच्छा, फोर्थ पॉस्टुलेट में कहा गया कि अगर सेंट्रल एटम एक जैसे एटम के साथ, आइडेंटिकल एटम के साथ अटैच है और सेंट्रल एटम के ऊपर कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी नहीं है तो मॉलिक्यूल को सिमेट्रिकल कहेंगे। मैं रिपीट करता हूं, सेंट्रल एटम इसमें कार्बन है और ये चार हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, चारों हाइड्रोजन एक जैसे हैं और सेंट्रल एटम कार्बन के ऊपर कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी नहीं है, यानी नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन भी नहीं है। तो उसने कहा कि अगर सेंट्रल एटम के पास कोई लोन पेयर इलेक्ट्रॉन नहीं है, नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो इस तरह के मॉलिक्यूल को हम क्या कहते हैं? सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल कहते हैं। और इस तरह की ज्योमेट्री को हम रेगुलर ज्योमेट्री कहते हैं। आगे चल के इसकी बहुत सारी एग्जाम्पल आएंगी। फिफ्थ पॉस्टुलेट में कहा गया कि अगर फोर्थ पॉस्टुलेट से थोड़ा रिवर्स चलते हैं, कन्वर्सली कर लेते हैं कि अगर सेंट्रल एटम जो है वो एक जैसे एटम से अटैच नहीं है बल्कि डिफरेंट एटम से अटैच है, या उसके ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी हैं। तो पिछली वीडियो में बताया था कि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो क्या होते हैं, जो बॉन्ड नहीं बनाते। तो अगर सेंट्रल एटम एक जैसे एटम के साथ अटैच नहीं है या सेंट्रल एटम के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, दोनों में से कोई भी एक कंडीशन अगर हो तो रिपल्शन जो है आ, ऐसे इलेक्ट्रॉन्स के बीच में डिफरेंट होती है और इस तरह के मॉलिक्यूल को हम अनसिमेट्रिकल कहते हैं। मैं इसकी एग्जांपल आपको देता हूँ। मैंने इसकी दो एग्जांपल आपको मैं दे देता हूँ। मैं एक पेपर पे बना के देता हूँ इसकी एग्जांपल। देखिए, ये है आपके पास ऑक्सीजन, ओके, ये है हाइड्रोजन। तो आ, अब ये ऑक्सीजन जो है वो सेंट्रल एटम है, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन तो एक जैसे एटम के साथ, आइडेंटिकल एटम हाइड्रोजन के साथ जुड़ी हुई है, तो फिर हमें तो इसको सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल कहना चाहिए। पर ऑक्सीजन पे ना यहाँ पे आ, दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं या चार नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो हमारी जो ये वाला जो पास्टुलेट है जिसका नंबर फिफ्थ है, फिफ्थ पास्टुलेट में हमने कहा कि अगर सेंट्रल एटम या तो डिफरेंट एटम से अटैच है या उसके ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो इस तरह के मॉलिक्यूल को हम क्या कहते हैं, अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल कहते हैं। क्या कहते हैं? अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल कहते हैं। और ये ज्योमेट्री जो है रेगुलर ज्योमेट्री नहीं होती। अच्छा, हम एक और एग्जांपल कर लेते हैं। ये कार्बन है, तो ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है, ये क्लोरीन है। तो अब कार्बन के साथ जो चारों एटम अटैच हैं वो डिफरेंट हैं, मतलब I mean to से चारों एटम एक जैसे नहीं हैं, तीन हाइड्रोजन तो एक जैसे हैं, लेकिन कार्बन एटलीस्ट एक एक एटम से डिफर कर गया उनसे। तो हालाँकि कार्बन के ऊपर कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो नहीं है, लेकिन दोनों कंडीशंस में सेंट्रल एटम के ऊपर अगर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन ना हो और वो डिफरेंट एटम से अटैच हो, तो इस तरह के मॉलिक्यूल को भी हम क्या कहते हैं, अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल कहते हैं। क्या कहते हैं? अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल कहते हैं। या अगर सेंट्रल एटम एक जैसे एटम से अटैच हो लेकिन उसके ऊपर क्या प्रेजेंट हो, Lone pair of electron present हो। क्या प्रेजेंट हो? Lone pair of electron present हो। अगर सेंट्रल एटम के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, बेशक ये एक जैसे एटम के साथ अटैच है, तब भी उस मॉलिक्यूल को हम क्या बोलेंगे? अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल बोलेंगे। और अगर सेंट्रल एटम के ऊपर कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है, लेकिन ये चारों के चारों एक जैसे एटम के साथ अटैच नहीं है, तब भी इसको क्या बोलेंगे? अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल बोलेंगे। ठीक है, तो आपको मेरे ख्याल से ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल जो हैं वो क्या होते हैं। और अगर इस अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल को आपको सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल बनाना है तो क्या करना चाहिए? ये क्लोरीन की जगह हाइड्रोजन लग जाए तो ये क्या बन जाएगा? सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल। अब ये अनसिमेट्रिकल क्यों बोलते हैं? एस इसलिए बोलते हैं कि इस बॉन्ड और इस बॉन्ड में डिफरेंस आ गया। ये बॉन्ड कार्बन हाइड्रोजन का, ये बॉन्ड कार्बन क्लोरीन का, इनके बीच में जो रिपल्शन होगी और ये जो दो हाइड्रोजन वाले कार्बन हाइड्रोजन वाले बॉन्ड हैं, इनके बीच में जो रिपल्शन होगी वो एक दूसरे से डिफरेंट होगी। डिफरेंट होने की वजह से मॉलिक्यूल अनसिमेट्रिकल हो जाता है। अच्छा, आप कहेंगे यहाँ पे तो एटम डिफरेंट था तो आपने बता दिया, कन्विंस कर दिया हमें कि इसके और इसके बॉन्ड के बीच में जो रिपल्शन है, दो कार्बन हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड की रिपल्शन है उससे डिफरेंट है। तो यहाँ पे क्या है? यहाँ पे ये है कि लोन पेयर और लोन पेयर के बीच में रिपल्शन जो है वो सेम है, लेकिन लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के बीच में जो रिपल्शन है वो क्या है? डिफरेंट है। तो जहाँ पे रिपल्शन डिफरेंट होगी, मॉलिक्यूल जो है वो क्या हो जाएगा? अनसिमेट्रिकल हो जाएगा। आई एम वेरी श्योर कि मैंने ये जो आपको पेपर पे, पीस ऑफ पेपर पे लिख के दिखाया, इससे आपको अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। क्लियर है बच्चा? Okay, now come to the next. Next ये आपका फिफ्थ पोस्टुलेट था जिसकी मैंने एग्जाम्पल भी दे दी। तो सिक्स पोस्टुलेट जो है उसमें हमने बताना है कि लोन पेयर लोन पेयर के बीच में जो रिपल्शन है वो ज़्यादा होती है as compare to lone pair bond pair के, and this is greater than bond pair bond pair. अब मैं आपको इसको कैसे समझाऊंगा, uh, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। uh, दो बच्चे हैं घर में, वेले, बिल्कुल कोई काम नहीं, समर हॉलीडेज चल रही हैं और कोई उनको होमवर्क नहीं मिला, तो वो आपस में खूब झगड़ा कर रहे हैं, खूब लड़ाई कर रहे हैं। तो ऐसे ही लोन पेयर लोन पेयर ये बॉन्ड बॉन्ड तो बनाते नहीं, तो इन्होंने क्या करना है, एक दूसरे को रिपेल ही करना है। लोन पेयर क्या, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन बच्चा, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो ये एक दूसरे को बहुत ज्यादा रिपेल करेंगे। अच्छा चलो, इसका मतलब हमें पता चल गया कि दो वेले बच्चे जिनके पास कोई काम नहीं है, पढ़ना भी नहीं है उनको, सारा दिन लड़ाइयाँ करनी है, तो उनकी रिपल्शन वैसी ही होती है जैसे lone pair lone pair electron के बीच में होती है। अच्छा, अब हम एक दूसरे घर में जाते हैं, वहाँ पे एक बच्चा वेला है बिल्कुल, उसने बारहवीं के एग्ज़ाम दे लिए हैं, उसने कोई कॉम्पिटिटिव नहीं देना, घर में वेला बैठा हुआ है, अगस्त में कॉलेज लगने हैं तब उसने जाना है। और ये जो बॉन्ड पेयर है ये उस बच्चे की तरह है जो एमबीबीएस कर रहा है और उसके एग्जाम्स भी पास हैं। तो ये लोन पेयर जो है बॉन्ड पेयर को डिस्टर्ब करेगा, बॉन्ड पेयर ट्राई करेगा कि मैं डिस्टर्ब ना हूँ, वो दरवाज़ा बंद कर लेगा, लेकिन फिर भी किसी ना किसी बहाने लोन पेयर जो है, यानी जो वेला बच्चा है, वो एमबीबीएस करने वाले बच्चे को डिस्टर्ब तो करेगा ही करेगा डेफिनेटली। इसी तरह से लोन पेयर बॉन्ड पेयर के बीच में जो रिपल्शन होती है वो होती है काफ़ी, लेकिन लोन पेयर लोन पेयर के कंपैरेटिवली कम होती है। और सबसे कम रिपल्शन जो होती है बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर के बीच में होती है। आप समझ लीजिए कि ये बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है ये बच्चा एमबीबीएस थर्ड ईयर में है और ये वाला जो बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये एमबीबीएस फाइनल ईयर में है। तो नेचुरली दोनों के एग्जाम्स हैं, कॉलेज में शुरू हो गए, दोनों अपनी अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, इनके बीच में रिपल्शन जो है वो लीस्ट हो गई। इससे हमें पता क्या पता चलता है कि जो lone pair lone pair electron के बीच में रिपल्शन है वो मैक्सिमम होती है as compare to lone pair bond pair, as compared to bond pair bond pair. So repulsion between lone pair lone pair of electron is greater than lone pair bond pair of electron is greater than bond pair bond pair of electron. I am very sure कि यहाँ तक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। क्लियर है बेटा? ठीक है, तो हो जाना चाहिए आपको क्लियर मेरे हिसाब से। तो आ, आपको ये क्लियर है तो अब मैं इस VSEPR Theory की हेल्प से मॉलिक्यूल की शेप को एक्सप्लेन करने का ट्राई करूँगा, ठीक है। तो आ, मेरे पास एक मॉलिक्यूल है जिसका नाम है ए एक्स टू, राइट।
ए एक्स टू। इसमें ए जो है सेंट्रल एटम है, ये मैंने रेड कलर से ड्रॉ करके रखा हुआ है और ये जो ब्लैक होल्स दिखाए हुए हैं ये एक्स एक्स लिखा हुआ है, ये दो एटम हैं। तो इस केस में जो मॉलिक्यूल है वो लीनियर है और यहाँ पे जो फर्स्ट कॉलम है उसमें बीपी लिखा हुआ है, ये आपका ब्लड प्रेशर नहीं है, ये बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। और इसको आ, हम एलपी को, ये आपका लो प्रेशर नहीं है, ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो okay, I would like to tell you कि फर्स्ट कॉलम में बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करता है, second column lone pair of electron को रिप्रेजेंट करता है, थर्ड कॉलम में VSEPR नोटेशन यानी मॉलिक्यूल का नाम, फिर फोर्थ कॉलम में उसकी ज्योमेट्री पॉसिबली कैसे हो सकती है। मतलब उसने VSEPR Theory में काफ़ी हद तक हमें आइडिया दे दिया था कि ज्योमेट्री कैसे हो सकती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि VSEPR Theory सारे कम्प्लेक्स से कम्प्लेक्स मॉलिक्यूल की शेप को एक्सप्लेन कर पाए। और इसकी एक एग्जाम्पल दी हुई है। अच्छा, इसमें बताया है कि ए एक्स टू में बताया कि ए जो है वो सेंट्रल एटम है और एक्स और एक्स इसके लेफ्ट और राइट साइड पे हैं और ये यहाँ पे 180 डिग्री का बॉन्ड एंगल बना रहे हैं। 180 डिग्री का बॉन्ड एंगल का मतलब है कि एक्स और एक्स एक दूसरे को उतनी देर तक रिपेल करते रहते हैं जब तक इनके बीच में रिपल्शंस नहीं खत्म हो जाती, और एक्स और एक्स के बीच में रिपल्शन तब खत्म होती है जब बॉन्ड एंगल कितना हो जाता है 180 डिग्री। ओके, तो इसकी एग्जांपल है बेरिलियम क्लोराइड। तो इसमें दो बॉन्ड पेयर हैं और ज़ीरो लोन पेयर है। लोन पेयर मतलब कि कोई ऐसा इलेक्ट्रॉन इसमें नहीं है जो कि बॉन्ड नहीं बना रहा, और इसमें दो बॉन्ड पेयर हैं, एक ये ए से लेके एक्स तक और एक ये ए से लेके एक्स तक। ये फर्स्ट एग्जाम्पल है, मतलब ये उसने ट्राई करी। हालांकि जब हम हाइब्रिडाइजेशन पढ़ेंगे तो हम ये ट्राई नहीं करेंगे, हम बड़ी फ्लुएंटली इसको ड्रॉ करेंगे। हमारे पास बहुत ही अच्छे फॉर्मूलीज अवेलेबल हैं next part of the chapter में, जिसमें हम ऐसी ज्योमेट्रीज को फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड नहीं, कुछ सेकंड्स में बना सकते हैं। ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल ऐसी ली है जिसमें तीन बॉन्ड पेयर हैं और uh, कोई भी लोन पेयर नहीं है। ए एक्स थ्री हमने इसका नाम रखा है। ये जो रेड वाला एटम है इसको मैंने ए कह दिया और ये जो ब्लैक वाले हैं इनको मैंने एक्स कह दिया। तो ये जो शेप है इसको ट्रायंगुलर प्लेनर कहते हैं और एग्जाम्पल बी एफ थ्री है और ए इसमें जो है वो सेंट्रल एटम है और ये जो एक्स हैं वो साइड एटम्स हैं और इनके बीच में जो बॉन्ड एंगल है वो 120 डिग्री है। ठीक है, क्लियर है? ओके। तो पहली दो जो एग्जाम्पल की शेप्स आपको बना के दी उसमें कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं था। अब मैं जो थर्ड एग्जाम्पल ले रहा हूँ उसमें दो बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है और इसका नाम है ए एक्स टू एल। तो एल यहाँ पे लोन पेयर को रिप्रेजेंट करेगा और एक्स यहाँ पे बॉन्ड पेयर को रिप्रेजेंट करेगा। एक्स टू है तो नेचुरली दो बॉन्ड पेयर होंगे, तो ए एक्स ए एक्स दो बॉन्ड पेयर हो गए। ए एल यहाँ पे दो डॉट्स बनाए हुए हैं ना, तो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो इसकी सेंट्रल एटम जो है वो ए है और साइड एटम एक्स है। एल कोई एटम नहीं है, ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करता है। और इसमें हम हाइब्रिडाइजेशन में एग्जांपल्स पढ़ेंगे sulphur dioxide, ozone, S N C L two, stannous chloride etcetera. बहुत सारी, बहुत सारी examples. But the thing is this के अ, अभी हमने हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट काफ़ी आगे चल के पढ़ना है, तो उसमें ये चीज़ें आपको बहुत ही क्लियर हो जाएंगी। अच्छा, अब आप कहेंगे कि इसकी जो शेप है, मैंने बेंट शेप या वी शेप लिखी है, तो जबकि ये इस तरह से है, बल्कि ऊपर वाली फिगर जैसा ही है। एक्चुअली जब मॉलिक्यूल की शेप देखी जाती है तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को देखते ही नहीं। तो मैं इसके ऊपर हाथ रख देता हूँ, मैं इसके ऊपर कुछ रख देता हूँ, ये पीस ऑफ पेपर रख दिया, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन गायब। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन अब आपको नजर नहीं ना आ रहे, तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को नहीं देखना आपने, अब इसको देखना है। ये किसके जैसा है? उल्टी वी बनी हुई है, वी, वी शेप है, ये वी उलट बना हुआ है, तो ये वी शेप है या इसे बेंट शेप कहते हैं। और इसकी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को आपने नहीं देखना। अब आगे जितने भी मॉलिक्यूल आएंगे, जब उनकी शेप हमने लिखनी होगी तो हमने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे ऐसे ही हाथ रख लेना है या पीस ऑफ पेपर रख लेना है, और जो बाकी बचेगी शेप वही मॉलिक्यूल की शेप होती है। तो इसकी एग्जाम्पल मैंने बताई, जैसे कि एक सल्फर डाइऑक्साइड है, ओजोन है, स्टैनस क्लोराइड है, but it is not the end of road, it's not last but the least. There are hundreds of examples which are of bent shape और वी शेप। ठीक है, तो अब हमने तीन एग्जाम्पल्स पढ़ ली। पहली एग्जाम्पल में दो बॉन्ड पेयर थे, कोई लोन पेयर नहीं था। दूसरी एग्जाम्पल में तीन बॉन्ड पेयर थे, कोई लोन पेयर नहीं था। तीसरी example A X two L, L stand for lone pair of electron, इसमें दो बॉन्ड पेयर थे और एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन था। आई एम वेरी श्योर कि ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगली एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं, ए एक्स फोर यानी कि फोर बॉन्ड पेयर हैं और शून्य लोन पेयर, सॉरी कोई लोन पेयर नहीं, शून्य मीन्स नथिंग, नो, तो अ, कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है, चार बॉन्ड पेयर हैं। तो ए चार एक्स के साथ ही तो जुड़ा हुआ है, ये सी एच फोर जैसा नहीं आ गया। अभी मैंने आपको सी एच फोर की डायग्राम बना के दिखाई थी शायद पिछले पेज पे, पहले आप इसको देख लो, ए सेंटर पे रेड कलर का, एक्स ऊपर, इधर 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 टेट्राहेड्रल लिखा हुआ है। तो अब मैं आपको, अच्छा ये दिया भी हुआ मैंने एग्जाम्पल में सी एच फोर, मैंने पिछले पेज पे सी एच फोर की एग्जाम्पल भी आपको दी थी। ये देखिए C H H H H, तो इसमें कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है नहीं है, सारे बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो ये जो मॉलिक्यूल है जिसमें कोई लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है, सिर्फ बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो सारी शेप को देखना होता है, तो इस शेप को हम टेट्राहेड्रल कहते हैं। तो सिर्फ दो ही एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखी हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि इसकी दो ही एग्जाम्पल होती हैं, there are numerous example which belongs to tetrahedral. तो इसमें सी एच फोर है, एस आई एफ फोर है और, और भी बहुत सारी एग्जाम्पल्स होंगी। ठीक है बच्चा, तो one two three four, four examples I have taken up on the basis of VSEPR theory. VSEPR theory के ऊपर बेस पे मैंने ये आपको, अ, चार एग्जाम्पल्स अभी करवाई हैं। तो आगे चल के और भी एग्जाम्पल आएंगी जिनमें bond pair, lone pair of electron दोनों होंगे, या सिर्फ बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं। और लेकिन जब हाइब्रिडाइजेशन का टॉपिक आएगा तो कोई भी, अ, ज्योमेट्री जो कोवलेंट मॉलिक्यूल की है हम, अ, ऑलमोस्ट हाइब्रिडाइजेशन से बना सकते हैं, VSEPR Theory पे नहीं। VSEPR Theory प्रिमिटिव थ्योरी है ना, 1940 में सजेस्ट की गई थी, ये 2020 चल रहा है। तो आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि 80 साल पहले जो थ्योरी सजेस्ट की होगी तो वो सारे मॉलिक्यूल की शेप को एक्सप्लेन तो नहीं कर पाई होगी, उसमें कोई ना कोई ड्रॉबैक्स, कोई लैप्सेस वगैरह तो होंगे ही। तो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स तो शायद 1940 के बाद ही डिस्कवर होंगे, तो वो हुए होंगे, तो उनकी शेप को या बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट जो मॉलिक्यूल की शेप को डिटरमिन करने में हेल्प करते हैं, जैसे स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक्स होती हैं, तो उनकी हेल्प से हम मॉलिक्यूल की शेप को एक्सप्लेन करने में हेल्प करते हैं हमें, वो शायद वो भी, अ, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट बाद में डिज़ाइन हुए थे। तो, अ, चेंजेस आते रहते हैं, तो नई नई चीज़ें जो हैं वो केमिस्ट्री में आएंगी आपको। ठीक है, तो ये एक्स जो हैं वो साइड एटम्स हैं, ये ब्लैक कलर के हैं, और जो रेड वाला है ये सेंट्रल एटम है। तो आपको आइडिया हो गया होगा सेंट्रल एटम का और साइड एटम्स का। अगर एस I F four की एग्जांपल बनानी, डायग्राम ड्रॉ करनी होती तो ये जो ए है ये सिलिकॉन हो जाना था और ये जो एक्स हैं चार ये फ्लोरीन हो जाने थे। और इसकी शेप का नाम है टेट्राहेड्रल। क्या नाम है बच्चा? टेट्राहेड्रल। क्या नाम है? Tetrahedral. Okay, come to the next example. Next example मैं ले रहा हूँ फोर वाली, लेकिन इसमें तीन बॉन्ड पेयर हैं, एक लोन पेयर है। तो इसका नाम फिर हमने बॉन्ड पेयर वाले को एक्स बोला हुआ है और लोन पेयर वाले को एल बोला हुआ है, तो इसका नाम ए एक्स थ्री एल रख देंगे। ए सेंट्रल एटम हो गया, X three bond pair of electron हो गए और वन जो है लोन पेयर हो गया। तो बनाएँगे तो वैसे ही जैसे पिछला मॉलिक्यूल टेट्राहेड्रल बनाया था, तो एक्स बना दिया साइड पे, सेंटर पे ए बना दिया रेड कलर का, ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो मैंने कहा था कि अगर मॉलिक्यूल की शेप का नाम लिखना हो तो अगर उसमें लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को आपने नहीं देखना। ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के ऊपर मैंने पीस ऑफ पेपर रख दिया। पीस ऑफ पेपर रखने के बाद अब आप इसकी शेप देखिए। इसकी शेप का नाम है trigonal pyramidal. This shape is called as trigonal pyramidal. ये जैसे इजिप्ट कंट्री का नाम सुना होगा, वहाँ पे पिरामिड्स आपने एसएसटी की क्लासेस में, ज्योग्राफी में आ, या हिस्ट्री में पढ़ा होगा, या सिविक्स में भी सिविलाइजेशंस के बारे में पढ़ाते हैं। तो इजिप्ट के पिरामिड्स बड़े फेमस हैं, तो उनकी शेप ऐसी होती है लगभग। तो इसका नाम ट्राइगोनल पिरामिडल है। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को आपने नहीं देखना अगर lone pair of electron molecule में है। ठीक है, एग्जाम्पल बहुत सारी हैं, आपने अभी एक आधी एग्जाम्पल याद करनी है, जब हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा तो आप जितनी मर्जी एग्जाम्पल याद कर लेना। मैं अगली एग्जाम्पल ले रहा हूँ, इसमें भी फोर हैं लेकिन टू फोर बॉन्ड्स हैं, टू बॉन्ड पेयर हैं, टू लोन पेयर हैं। ए सेंट्रल एटम हो गया, बॉन्ड पेयर एक्स टू हो गए और लोन पेयर एल टू हो गए। तो चार है ना टोटल, तो चार ही बनाएँगे। तो ये जो सेंटर वाला है रेड वाला, ये तो ए है, यानी ये सेंट्रल एटम है, तो इसको हमने सेंट्रल एटम ए लिख दिया। ये दो एक्स टू हो गए और ये दो एल हो गए, यानी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गए। अब इसकी शेप का नाम हमने बेंट शेप या वी शेप रखा है। बेटा रखेंगे भी इसका नाम बेंट शेप या वी शेप ही रखेंगे, because lone pair of electron तो आपने देखने ही नहीं। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के ऊपर हमने ये रख दिया, ठीक है, ये रख दिया, ये रख दिया। अब आप देखो ये कौन सी शेप है, वी शेप या बेंट शेप हो गई। This is called V shape और बेंट शेप। तो इसीलिए लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को शेप में काउंट नहीं करते। I hope it's very clear to you. Okay, come to the next. चार चार वाली काफी एग्जाम्पल कर ली। चार मतलब चार चार वाली एग्जाम्पल का मतलब जिसमें चार, अ, बॉन्ड्स हों, चाहे वो लोन पेयर हो चाहे वो बॉन्ड पेयर हो। आगे हम पाँच पे चलते हैं। तो, अ, फाइव जीरो है, फाइव बॉन्ड पेयर है, जीरो लोन पेयर है। तो, अ, लोन पेयर नहीं है तो एल नहीं लगेगा, ए एक्स फाइव हो गया। ए एक्स फाइव में ए जो है वो बच्चा सेंट्रल एटम है, ये, अ, सेंटर में है और पाँच एक्स है, तो एक तो ट्रायंगल बनी हुई है ये वाली, देखिए ध्यान से मैं बना रहा हूं आपके सामने, ये एक ट्रायंगल बनी हुई है तो इसको ट्रायगोनल कह दिया। तो एक डंडी ऊपर की तरफ है ए एक्स, एक नीचे की तरफ है, तो ये जो एक ऊपर बॉन्ड है इसे पिरामिड कहते हैं, जो नीचे वाला बॉन्ड है उसे भी पिरामिड कहते हैं। तो दो पिरामिड हो गए, तो फिर क्या हो गया, बाय पिरामिडल। तो मतलब एक ट्रायगोनल हो गया, एक पिरामिड ऊपर एक नीचे, तो it should be called as trigonal bipyramidal. और इसकी एग्जाम्पल है एक आधी अभी आप याद कीजिए, बाकी एग्जाम्पल्स आपने हाइब्रिडाइजेशन के बाद में याद करनी है। तो एक मैं और एग्जाम्पल, लेकिन इसका मतलब ये मत समझिए कि एग्जाम्पल्स ही ख़त्म हो गई सर के पास, ऐसा कुछ नहीं है। There are hundred of examples which can be given to you, but right now this is not the right time, uh, to explain all the examples, because of the reason when we, uh, do the topic hybridization in our lecture, uh, things are going to be much more clearer than you are doing right now. इसमें शायद थोड़ी लर्निंग करनी पड़े, लेकिन जब हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगी तो ये शेप्स आपकी चुटकियों में बनती जाएंगी, आपको मतलब कि मतलब क्रैम थोड़ा सा भी नहीं करना पड़ेगा। ओके, तो, अ, अगली एग्जाम्पल जो मैं I am going to take up is six की, सिक्स जीरो, यानी इसमें सिक्स बॉन्ड पेयर हैं और जीरो लोन पेयर हैं। और फिर नेचुरली ए एक्स सिक्स ही बोलेंगे इसमें, ए जो है दैट्स अ सेंट्रल एटम और एक्स जो है, uh, that is a side atom. तो ए हमने, uh, सेंटर पे ले लिया और छः हमने एक्स ले लिए। एक तो ये आपको स्क्वायर जैसा मिल जाएगा, या रेक्टेंगुलर जैसा मिल जाएगा, ठीक है, एक पिरामिड ऊपर एक पिरामिड नीचे। तो जब इसे थ्री डायमेंशन में बनाते हैं ना तो इसकी शेप हीरे जैसी, ऑक्टाहेड्रल डायमंड जैसी बन जाती है। तो इसका नाम हमने इसलिए क्या रखा हुआ है, ऑक्टाहेड्रल रखा हुआ है। और इसकी एग्जांपल जो है एस एफ सिक्स है। I am very sure कि VSEPR Theory जो है वो आपको बहुत ही क्लियर होगी होगी। VSEPR Theory हमारी ख़त्म होती है आज, आ, तो आज के लेक्चर के लिए मैं इतना ही काम करवाना चाहूँगा आपको, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you, have a nice day. I'm very sure you have understood this lecture nicely. In the case you had a problem, I'm in direct, uh, uh, contact with you. I'm accessible to you, those, uh, who are, I mean, studying from me. Uh, बाकी जिन्हों कई बच्चों ने वैसे भी सब्सक्राइब करा हुआ है उनको तो नहीं, uh, मैं एक्सेसिबल हो सकता, शायद वो, uh, उन्होंने वैसे ही वो कई बार वीडियो देख लेते हैं बाकी बच्चे तो ठीक है, कोई बात नहीं, uh, देख लेते हैं, लेकिन आपके लिए मैं एक्सेसिबल हूँ, मेरे नोट्स एक्सेसिबल हैं। ये नोट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा काम आते हैं, ठीक है। और डेफिनेटली वीडियो कभी भी मैं, अ, जब मेरे को लगता है कि आलतू फालतू लोग देख रहे हैं तो मैं इसे प्राइवेट भी कर देता हूँ, ठीक है। So fine, we call it a day. Thank you very much, love you all.